मामला थाना सटेई अंदर गत ग्राम कसार का है नवागत थाना टियाई आदेश जैन ने बताया कि गुरुवार शाम 6 वजे पोन में सुचना प्राथ हुई कि ग्राम कसार में करट लगने से एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत होगे सुचना मिलते ही दलबल के साथ मौके पर पहुँचे ज्यात हुआ कि मृता खलू रहकवार पिता छक्की रहकवार उम्र 55 वर्स निवासी कसार श्रीमती पूलावाई रहकवार, पती हल्लू रहकवार, उम्र 50 वर्स निवासी कसार, पुत्री कुमारी काजल रहकवार, पिता हल्लू रहकवार, उम्र 17 वर्स निवासी कसार, बृतवस्ता में पड़े हुए थे रात जानकारी के अनुसार हल्लू रेकवार अपने खेट पर पेपर मिंट के पौदे लगा रहा था तबी तेज बारिश शुरू हो गई और तेज हवा के साथ बिजली का तार तूट कर नीचे गिर गया और हल्लू करेंट की चपेट में आ गया जिसको बचाने उसकी पत्वी ने दौड लगाई तो वह भी करेंट की चपेट में आ गई बहां मौझूद 17 वर्षी पुत्री काजल भी अपने मा किता को बचाने दौडी मगर वह भी काल के मुह में समा गई ठाला प्रभारी दिरिक्ष्य पादेश जैन द्वारा तीनों शबो का मर्ग कायम कर पंचनामा भर कर प्रास्मिक स्वास्थ के इंद्र सटैल आया गया जहां आज सुबाव मौझूद दौक्तर ब्यमो मनोश पाल द्वारा तीनों शबो का कोस्ट मॉटम किया गया कथा शब को परजिनों को सुबूर्द किया इस हिर्दय विधार घटना से पूरे गाउं में मातन चागया इनका कहना है कि तीनों शबो का पीर मुपरांत ज्याद हुआ कि तीनों की मौत विज्वी के करेंट लगने से ही हुई है कि दंडा से काम करते हैं कि तो पैट वह लोगा है तीने आवेग अंदर भाकी मठ्वी आउट में तीनों भाला यह है कि यहादा में ज्यादा लगने पकड़ पकड़े हैं कि यहादा से काम करते हैं